Hello friends, Radhe Radhe, welcome to my channel. तो आज हम बना रहे हैं gehu ke aate ki khajure। तो ये देखिए, एक के जी लिया हमने आटा, तो एक रिफाइंड की कटोरी।
पता है।
तो जहाँ पर लिया है हमने एक के जी गुड़, गुड़ के अंदर एक गिलास पानी डाला है, मेल्ट होने के लिए रख दिया, जहाँ पर वो चाशनी बन जाएगी, इसकी हम चाशनी बनाएंगे गुड़ की। तो जहाँ हमने टी एक टीस्पून सौंफ डाली है आटे के अंदर। तो इसके अंदर हम ड्राई फ्रूट डाल लेते हैं।
हाफ के
ड्राई फ्रूट आप कोई भी डाल सकते हो, मैंने काजू और बादाम डाले हैं इसके अंदर।
हाफ ये ये कौन सा होता है? ये इनिशियल थोड़ी होता है, ये तो स्पीड होती है, ये तो स्पीड होती है,
तो ये देखिए गरी भी डाल लेते हैं थोड़ी,
ये तो
पागल ये स्पीड होती है,
कद्दूकस करके रखी है।
ऐसी
ये
तो इसको, इस मटेरियल को अभी आटे के अंदर मिक्स कर लेंगे अच्छे तरीके से, इस तरह से।
स्पीड होता है, फाइनल होती है।
अबे स्पीड बोलते हैं इसको, ये ना ये यूनिफॉर्म वेलोसिटी है।
तो अब हम डालेंगे गर्म तेल, रिफाइंड गर्म किया है। तो ये मिक्स कर लेंगे अच्छे तरीके से,
वेलोसिटी तो है ना।
इस तरह से मल के अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे तेल को, इस तरह से करेंगे।
अरे आता है बोल रहा है।
तो इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद हम सॉरी वो डालेंगे, चाशनी डालेंगे, छाननी के साथ डालेंगे चाशनी। चाशनी थोड़ी थोड़ी डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे हम, थोड़ी थोड़ी डाल के मिलाएंगे।
Work done by body, work done by body is zero कौन सी कब होता है?
हमने टाइट आटा गूंदना है दोस्तों, इस इसलिए थोड़ी थोड़ी चाशनी डालनी है।
When displacement
गलत है।
अबे असर्शन ठीक है,
तो थोड़ी और डालेंगे तो हम इसको टाइट सा गूंद लेंगे आटा।
डिस्प्लेसमेंट जीरो तो वर्क डन भी जीरो ही होगा। रीजन क्या दिया था? Work done by force is negative the displacement is in the
ये देखिए इस तरीके से करेंगे। चाशनी तो गर्म है इसलिए हम कड़सी के साथ कर रहे हैं। तो ये देखिए हमने आटा गूंद दिया, इसका टाइट से गूंदा है, तो ज़्यादा ढीला नहीं रखना हमने आटा, tight करके गूंदना है।
गलत है, मतलब ऑपोजिट यहाँ पे is in there दिया हुआ है, तो असर्शन ट्रू रीजन फॉल्स,
तो अब हम पेड़ा लेके, बड़ा सा पेड़ा ले लेंगे।
सी दिया इसका।
उसके बाद हम इसको अच्छे तरीके से गोल कर लेंगे इसको राउंड में।
अच्छा दोनों ही गलत है, मैं ओ हाँ दोनों गलत है, दोनों गलत है।
नहीं तो मैं नहीं बोला था, यही बोला
तो फिर हम जैसे रोटी बेलते हैं उसी तरीके से हम इसको बेल लेंगे, फ्लैट कर लेंगे इसको। तो गैस ऑन करके कढ़ाई रख ले रख लेते हैं। उसके बाद रिफाइंड गर्म गर्म कर लेते हैं।
ये गलत है, यहाँ पे सी आएगा, ठीक है।
बड़ा मजा है।
तब तक हमारा रिफाइंड गर्म हो जाएगा जब तक हम ये बना रहे हैं खजूरें।
मेरी बात ये तो ये तू खुद बता, work done by body is zero होती है कब होती है?
तो जहाँ देखिए हम इसको काट लेते हैं, बर्फ़ी टाइप से काटेंगे इसको इस तरीके से,
Only when displacement produced by force is zero. जब फोर्स जीरो होगी तब भी होगा ना, तो ये आंसर ठीक है, रीजन क्या है
जितनी साइज़ का मर्जी रख सकते हो आप पीस जो भी बना रहे हैं। तो हमारा तेल हो गया गर्म जहाँ, तो ये हम पकने के लिए थोड़ा सा रख देंगे, दो तीन मिनट लगेंगे तो जल्दी फ्राई हो जाती हैं ये खजूरें।
उधर ही दिया वहाँ ठीक है।
और ये देखिए ब्राउन कलर आ जाएगा तो फिर हम इसको बाहर निकालेंगे। इस तरीके से हम बनाएंगे ये खजूरें। तो कैसी लगी आपको हमारी वीडियो? अगर अच्छी लगी तो।